तो आज हम करेंगे class tenth maths exercise 4.2 quadratic equation का एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। इसमें हमने फैक्टराइज करना है, ठीक है। यहाँ पर हमको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन गिवन है, हमने इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से फैक्टराइजेशन करना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो ये एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट है, जो ये ए है ना, इसको हम इस सी के साथ में कांस्टेंट टर्म के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो रूट टू को हम फाइव रूट टू के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे। अब देखो root two into root two होता है टू, तो ये हो जाएगा हमारा five into two, root two into root two हो गया टू, यहाँ पर फाइव भी है तो ये हो जाएगा हमारा फाइव इंटू टू जो कि हो जाएगा टेन। तो जब भी हमको मिडिल टर्म स्प्लिटिंग करना होता है तो हम सबसे पहले एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट है, ठीक है, उसको लेते हैं और उसे कांस्टेंट टर्म के साथ में मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे कि यहां पर हमने किए। अब जो नंबर यहां पर हमारे पास में आएगा हमने उसका फैक्टराइजेशन कर लेना है, ठीक है। किस तरीके से, इसका हमने प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेना है, ठीक है। तो टू फाइव जा हो जाएगा यहां पर टेन, फाइव वन जा हो जाएगा फाइव, करेक्ट। तो अब हमने इसकी हेल्प से ना, इसकी हेल्प से मिडिल टर्म को स्प्लिट करने में हेल्प लेनी है, मतलब इसका हेल्प लेना है और इस मिडिल टर्म को स्प्लिट करना है, ठीक है। अब इस मिडिल टर्म को किस तरीके से स्प्लिट किया जाएगा, इस मिडिल टर्म को इस तरीके से स्प्लिट किया जाएगा कि अगर हम उनको ऐड करें तो वापस से वो सेवन हो जाए, लेकिन अगर हम उनका प्रोडक्ट करें, जो हमने स्प्लिटिंग करके दो नंबर्स बनाए हैं, अगर हम उनका प्रोडक्ट करें तो वो इन कोने कोने वाले नंबर्स के प्रोडक्ट के बराबर यानी कि टेन के बराबर आए, ठीक है। तो हमने सेवन को इस प्रकार से स्प्लिट करना है कि जब हम वापस से उनको ऐड करें तो सेवन बन जाए वो, और अगर हम उनका प्रोडक्ट करें तो वो कोने कोने वाले जो नंबर्स हैं उनके प्रोडक्ट के बराबर आए, यानी कि टेन के बराबर आए, ठीक है। ऐसा हम यहां पर जो ये हमने बनाया है ना, इसकी हेल्प से हम सेवन को स्प्लिट करेंगे, ठीक है। तो देखो यहां पर एक टू है, एक फाइव है, अगर मैं टू प्लस फाइव कर लूं तो सेवन हो जाता है, और टू इंटू फाइव कर दूं तो टेन भी हो जाता है, है ना। तो यहां पर अगर मैं लेता हूं टू एंड फाइव, तो टू प्लस फाइव तो सेवन हो जाता है, और इंटू करने पर टू इंटू फाइव टेन हो जाता है, जो कि कोने कोने वाले नंबर्स के मल्टीप्लाई के बराबर भी आता है ना। तो यहां पर हमने सेवन को सही तरीके से स्प्लिट करके लिख लिया। अब यहां पर हमारे पास में है रूट टू एक्स स्क्वायर सबसे पहले, फिर है प्लस, तो लगा लिया प्लस। सेवन को स्प्लिट करके हमने लिख लिया टू प्लस फाइव, यहां पर एक्स है तो लगाएंगे एक्स, फिर यहां पर है प्लस, फिर यहां पर हमारे पास में है फाइव Root two equals to zero ठीक है? अब आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। देखो यहाँ पर हमारे पास में है रूट टू एक्स स्क्वेयर अब हम इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे तो आ जाएगा two x plus two x plus plus या प्लस फाइव एक्स ठीक है ना? इस ब्रैकेट को ओपन किया तो प्लस टू एक्स एक बन गया, एक बन गया प्लस प्लस या प्लस फाइव एक्स ठीक है? यहाँ पर प्लस फाइव एक्स फिर यहाँ पर है plus five root two equals to में है ज़ीरो। अब यहाँ से कॉमन लेंगे और यहाँ से कॉमन लेंगे, ठीक है? इन दो टर्म में से कॉमन लेंगे, इन दो टर्म्स में से कॉमन लेंगे ना। अब देखो इस टू में, याद रखो कि टू में क्या होता है? Root two into root two होता है। क्योंकि हमें पता है कि root two into root two क्या होता है? टू होता है। तो टू के भीतर क्या होता है? Root two into root two. देखो यहाँ पर भी रूट टू है, यहाँ पर भी रूट टू है है ना? तो रूट टू को तो हम कॉमन ले ही सकते हैं अब। एक्स भी दोनों टर्म्स में है ही है तो एक्स को भी बाहर कॉमन ले लेते हैं। तो जब हम रूट टू एक्स स्क्वायर में से रूट टू एक्स को बाहर कॉमन ले जाएँगे तो यहाँ पर रह जाएगा सिर्फ़ एक्स, ठीक है? यहाँ पर रह जाएगा एक्स, तो यहाँ पर आ गया एक्स। फिर यहाँ पर प्लस है तो लगाएँगे प्लस। अब देखो टू की जगह पर हो चुका है root two into root two, root two को हम बाहर कॉमन ले जा चुके हैं तो एक रूट टू यहाँ पर बच गया, तो एक रूट टू यहाँ पर आएगा। एक्स को हम बाहर कॉमन ले जा चुके हैं, तो जब हम इस टर्म में से रूट टू एक्स को कॉमन लेंगे तो यहाँ पर रूट टू आएगा, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पर, सबसे पहले ये प्लस है तो लगाएँगे प्लस। अब देखो इन दोनों टर्म्स में हमें फाइव कॉमन दिखाई दे रहा है तो फाइव बाहर कॉमन ले लो, है ना, फाइव बाहर कॉमन ले लो तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा एक्स, फिर है प्लस फाइव यहाँ से बाहर कॉमन जा चुका है, यहाँ पर रूट टू रह गया ना, इक्वल्स टू में तो जीरो है ही है। अब देखो इस वाले टर्म में और इस वाले टर्म में x प्लस रूट टू यहाँ पर भी है, x प्लस रूट टू यहाँ पर भी है, तो हम x प्लस रूट टू को कॉमन लेंगे, हाँ x प्लस रूट टू को बाहर कॉमन लेंगे तो अब रह जाएगा यहाँ पर रूट टू एक्स, यहाँ पर रूट टू एक्स प्लस में फाइव इक्वल्स टू में जीरो तो है ही है ना। अब क्या करेंगे, अब हम एक बारी इसको जीरो के इक्वल लेंगे, है ना, x प्लस रूट टू को जीरो के इक्वल लेंगे, रूट टू को उस तरफ लेकर के जाएंगे तो x का वैल्यू आ जाएगा माइनस रूट टू, ठीक है। और एक बारी हम क्या करेंगे, एक बारी हम इसको जीरो के इक्वल लेंगे, हाँ root two x plus five equals to zero इसको लेंगे, फाइव को उस तरफ लेकर के जाएंगे तो हो जाएगा root two x equals to minus five. अब रूट टू को नीचे लेकर के जाएंगे तो x आ जाएगा minus five upon root two, ठीक है, ये आ गया। चाहो तो इसको थोड़ा रैशनलाइज करके भी दिखा सकते हो, क्योंकि डिनोमिनेटर में इरेशनल नंबर नहीं होना चाहिए ना, तो डिनोमिनेटर में रूट टू है तो रूट टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर लो, तो ये हो जाएगा माइनस फाइव रूट टू, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके and root two into root two two, तो x के यहां पर दो वैल्यूज हमारे पास में आ गए, करेक्ट। यही हमको निकालना था इस क्वेश्चन में, तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर, है ना। क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जो x था ना उसका वैल्यू हमने निकाल दिया, हाँ, और फैक्टराइज करके पूरा सॉल्व किया, ठीक है। तो हमने यहां पर फैक्टराइजेशन के साथ में सॉल्व भी किया इसको, ठीक है।
तो ये आ गया इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन का सॉल्यूशन आ गया हमारे पास में, रूट्स आ गया हमारे पास में, और आया रूट आया x equals to minus root two एक, और एक आया x equals to minus five root two upon two, ठीक है। तो ये आ गया हमारे इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर।